Hello everyone, welcome you all the strugglers on your own channel the Unlimited Struggler. आप सभी स्ट्रगलर्स का आपके अपने चैनल The Unlimited Struggler में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। आज research methodology की सीरीज में जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है Hypothesis. Hypothesis क्या होता है, क्या इसके characteristics हैं, क्यों ये ज़रूरी होता है और क्या क्या इससे रिलेटेड बेसिस जो बेसिक हम बात करें, बेसिक टर्मिनोलॉजी है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। रिसर्च में बहुत ही ज़्यादा यूज होता है सोशल साइंसेज में ही Hypothesis, और Hypothesis पे ही सारी टेस्टिंग होती है, Hypothesis को ही टेस्ट करना होता है सोशल साइंसेज में। तो इससे हमें पता लगता है कि क्या हमारी जो अजम्पशन थी वो सही है या गलत है, हम अजम्पशन के ऊपर काम जब करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी हमारे चैनल The Unlimited Struggler को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर लें ताकि आपको हर आने वाले लेटेस्ट वीडियो की इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल जाए। हमारा Facebook और Instagram पेज है The Unlimited Struggler के नाम से, उसको लाइक करें और फॉलो करें ताकि आपको हर एजुकेशन सेक्टर से मिलने वाला जो अपडेट है वो लेटेस्ट मिल जाए। हमारे नोट्स Paper 1 के और Paper 2 के हैंड रिटन नोट्स अवेलेबल हैं बिल्कुल मिनिमम प्राइसेस पे। अगर आपको चाहिए तो आप कभी भी कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं दिए गए नंबर्स पे। तो आइए डिस्कस करते हैं Hypothesis क्या होता है। देखिए जनरली क्या होता है, सोशल साइंसेज की जब बात आती है तो सोशल साइंसेज में प्रैक्टिकली प्रूव कर पाना बड़ा मुश्किल रहता है कि कोई पर्सन क्या सोच रहा है, उसका एटीट्यूड क्या है, उसका परसेप्शन क्या है किसी चीज़ को लेकर। तो क्योंकि सोशल साइंसेज में हम डील करते हैं बिहेवियरल कॉन्सेप्ट से, बिहेवियरल एटीट्यूड से, तो मतलब पर्सन का एटीट्यूड जान पाना थोड़ा मुश्किल रहता है क्योंकि वो डायनामिक होता है, चेंज होता रहता है time to time, person to person, subject to subject जो है किसी भी थिंग को लेकर, किसी भी इंडिविजुअल के लेकर, किसी भी बात को लेकर वो जो है वो चेंज होता रहता है और हो जाता है। तो इस केस में हम क्या करें कि हम बिल्कुल नट क्रक्स जो है उस बात का, उस स्टेटमेंट का पता लगा पाएँ जो पर्सन सोच रहा है, समझ रहा है, कहना चाह रहा है या बोलना चाह रहा है। तो बिहेवियरल साइंस में हम क्या करते हैं, हम अज्यूम करते हैं, अज्यूम करते हैं किसी भी चीज़ के बारे में, और अज्यूम ऐसे ही नहीं कर लेते, कुछ एक फैक्ट्स को कंसीडर करते हैं तब हम अज्यूम करते हैं। फिर हम पॉपुलेशन में कुछ सैंपल ड्रॉ करते हैं, उन सैंपल से हम वो चीज़ पूछते हैं, ठीक है, घुमा फिरा के, स्केल का यूज़ करके, डिफरेंट डिफरेंट एंगल से, डिफरेंट डिफरेंट इकोनॉमिक्स हम उसमें लगाते हैं डिफरेंट तरीके से, ठीक है, डायनामिक्स पूरी लगा करके फिर हम देखते हैं कि कोई पर्सन क्या रिजल्ट दे रहा है, उसका एटीट्यूड क्या है। तो उन सैंपल्स की हेल्प से, उन सैंपल्स के हवाले से हम उस अजम्पशंस के ऊपर नेसेसरी कैलकुलेशंस करते हैं, स्टैटिस्टिकल ऑपरेशंस अप्लाई करते हैं जो रेलिवेंट होते हैं, और फिर जाकर के जो रिजल्ट आते हैं उससे बोलते हैं कि वाकई ये चीज़ जो है, जो हम अज्यूम करके चले थे पहले वो सही है या गलत है। अब जो अजम्पशन होगी, हमारा जो सोच होगी, वो हो सकता है गलत साबित हो जाए भविष्य में, हो सकता है सही साबित हो। हम आज सोच के चल रहे हैं कि कल बारिश होगी, लेकिन कल बारिश होगी वो फैक्ट्स और फिगर्स सारे कंसीडर करने के बाद हम ये चीज़ बोल सकते हैं। और अगर फैक्ट और फिगर्स के हिसाब से पूरी हम स्टैटिस्टिकल कैलकुलेशन के हिसाब से सटीक हमारा सारे रिजल्ट्स रहते हैं तो उसके बेसिस पे हम जनरलाइज कर सकते हैं फैक्ट को कि नहीं कल यही होगा या परसों ये होगा या एक साल बाद ये होगा या एक्स एस एक्स पर्सन जो है वो ये चीज़ सोच रहा है, तो उन फैक्ट्स के हिसाब से हम वो चीज़ें प्रूव कर सकते हैं। तो वही कुछ hypothesis होता है जो हम सोचते हैं, उसी फिनोमिना को हम कई बार आ, मतलब जो हम सोच रहे हैं, जो अज्यूम करके चल रहे हैं, जो एक गेस होता है, प्रोबेबल गेस, उसको हम hypothesis बोलते हैं। तो एक टेक्निकली अगर hypothesis को डिफाइन करने लगे हम तो hypothesis क्या होता है? ये hypothesis और a hypothesis is a proposition और ए सेट ऑफ प्रोपोजिशन। या तो कोई एक अजम्पशन हो सकती है आपकी, या सेट ऑफ अजम्पशन हो सकता है। Sets forth as an explanation for the occurrence, कि मतलब वो होना है कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा, उसके लिए हम एक्सप्लेनेशन माने एक फैक्ट्स एंड फिगर्स कुछ ना कुछ डायनामिक्स लगा करके जो है वो चीज़ बोलते हैं कि ऐसा हो सकता है। उस अजम्पशन के बारे में बोलते हैं, उस गेस के बारे में बोल सकते हैं कि ये घटित हो सकता है घटनाक्रम, किसी भी ग्रुप से रिलेटेड, किसी भी इंडिविजुअल से रिलेटेड या किसी भी फिनोमिना से रिलेटेड। लेकिन जब भी हम वो चीज़ बोलेंगे कि ऐसा होगा, ऐसा होता है, ऐसा होने वाला है, उसके पीछे जो है एक इन्वेस्टिगेशन होगी। सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स को कंसीडर करेंगे, एक कैलकुलेशन करेंगे, स्टैटिस्टिकल ऑपरेशंस अप्लाई करेंगे, तब जाकर के उस फैक्ट को, उस स्टेटमेंट को जो हम अज्यूम करके चल रहे हैं उसको हम जनरलाइज करेंगे कि पर्टिकुलर चीज़ जब होती है तो उसके एक्स वाई जेड परिणाम निकलते हैं। तो वो सारी कैलकुलेशन, सारा स्टैटिस्टिकल एनालिसिस और इन्वेस्टिगेशन के ऊपर जो है वो डिपेंड करता है। तो hypothesis एक गेस होता है जो फ्यूचर में आने वाले समय में सच भी साबित हो सकता है, नहीं भी साबित हो सकता है। डिपेंड करता है हमने कितने सटीक जो है उसके ऊपर काम किया है। चाहे बात करें डेटा कलेक्शन की, चाहे बात करें सैम्पलिंग की, चाहे बात करें स्टैटिस्टिकल टूल्स अप्लाई करने की, या बात करें हमारे नेसेसरी कैलकुलेशंस की। अब बात करें अगर characteristics क्या होते हैं hypothesis के, तो characteristics उसके बड़े सिंपल हैं। पहली बात तो hypothesis क्लियर और प्रिसाइज होना चाहिए कि मतलब hypothesis आपकी अजम्पशन जो है, गेस जो है, वो कॉम्प्लिकेटेड नहीं होना चाहिए, वो उसमें पाँच छः दस अलग अलग तरह की स्टेटमेंट्स इकट्ठी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल कंसाइज होना चाहिए, एक दो वेरिएबल होने चाहिए और क्लियरली वो अपना मीनिंग जो है स्पष्ट कर पा रहा हो।
Hypothesis should be capable of being tested. Hypothesis ऐसा होना चाहिए कि आप उसको टेस्ट कर सकें। अगर आप उसके ऊपर स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स लगा करके टेस्ट नहीं कर सकते तो आप उसको hypothesis नहीं बोल सकते। क्यों? क्योंकि उसके आउटकम आप वेरीफाई नहीं कर सकते। Hypothesis should state relationship between variable. जैसा मैंने कहा उसमें वेरिएबल्स होने चाहिए, तो आप दो वेरिएबल्स के बीच में, तीन वेरिएबल्स के बीच में, चार वेरिएबल्स या मल्टी वेरिएबल्स के बीच में जो है एक रिलेशनशिप एस्टेब्लिश कर पाएँ उस स्टेटमेंट के थ्रू, उसको हम hypothesis बोल सकते हैं। Hypothesis should limited in scope and must be specific. देखिए जैसा मैंने कहा, आप, आप एक hypothesis में कुछ एक सीमित वेरिएबल जो है वो उनको मिला करके hypothesis एस्टेब्लिश कर सकते हो। अगर आप अपने hypothesis को कॉम्प्लिकेटेड कर दोगे, जो समझ ही नहीं आ रहा हो किसी के, जो कोई सेंस नहीं बना पा रहा हो, उसमें वेरिएबल्स को आइडेंटिफाई करना मुश्किल जा रहा हो और वो बहुत ब्रॉडर स्कोप का हो, पर्सपेक्टिव का हो, तो आप उसको कैलकुलेट नहीं कर सकते, उसके ऊपर स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स नहीं लगा सकते और आप उसको वेरीफाई नहीं कर पाओगे और प्रूव भी नहीं कर पाओगे। तो इसलिए वो बहुत ही स्पेसिफिक होना चाहिए। Hypothesis should be consistent with most known fact. जैसा कि मैंने कहा कि आप जो अजम्पशन लगाओगे उसके पीछे कुछ ना कुछ लॉजिक्स होंगे, कोई ना कोई फैक्ट होगा, कोई ना कोई डेटाबेस होगा, जिसके बेसिस पे, जिसके दम पे आप बोलोगे कि ऐसा कुछ होता है या होने वाला है। बिना फैक्ट फिगर्स के, बिना नोन फैक्ट या लॉजिक के आप किसी भी चीज़ को hypothesis नहीं बोल सकते। इसके बाद hypothesis must explain the fact that give rise to need for explanation. देखिए जब लॉजिक होगा तो एक्सप्लेनेशन होगी, अगर लॉजिक नहीं होगा तो एक्सप्लेनेशन आप क्या करोगे। मतलब अगर आप अपने hypothesis को वेरीफाई करवाने लगें, करने लगें, एक्सप्लेन करने लगें कि ऐसा क्यों होता है, तो जब तक आपके पास एक परफेक्ट लॉजिक उसके पीछे नहीं होगा तब तक आप उस चीज़ को क्लियर नहीं कर पाओगे। तो हम hypothesis में हमेशा ही एक्सप्लेनेशन रिक्वायर्ड होती है। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ hypothesis की, उससे रिलेटेड कुछ एक basic concepts क्या होते हैं जो हर किसी के रिसर्चर की समझ में होने चाहिए और उसका मतलब उनको क्लियर होना चाहिए। जब तक ये चीज़ क्लियर नहीं है आप hypothesis ना तो पहचान पाओगे, ना तो अप्लाई कर पाओगे, ना तो उस पर काम कर पाओगे। कुछ एक basic concepts हैं। पहला null एंड अल्टरनेट hypothesis, दूसरा the level of significance, तीसरा डिसीजन रूल और टेस्टिंग ऑफ hypothesis, चौथा type one and type two error, पांचवा टेल्ड टू और one tailed test, two tailed and one tailed test. यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांसेस होते हैं शत प्रतिशत कि कुछ वे डेफिनेशन पूछी जा सकती है, डिसीजनिंग criteria पूछ लिया जाता है, type one type two errors पूछ लिए जाते हैं और वन टेल्ड और two tail, level of significance, हर एक पॉइंट से क्वेश्चन बनता है एग्जाम में।
सबसे पहले बात करेंगे null and hypothesis, null and alternate hypothesis की। देखिए, सपोज आपके पास दो मेथड है या दो आइटम्स हैं या दो आपके पास जो हैं वो गेस हैं, या तो होगा या नहीं होगा, ये दो गेस हैं। अब आप बोलें कि मेरे पास जो दो मेथड हैं दोनों ही बराबर की टक्कर के हैं, मेथड ए और मेथड बी, दोनों में से कोई सुपीरियर नहीं है, कोई भी जो है वो हम ये नहीं बोल सकते कम या ज़्यादा है यूज़ में, दोनों बराबर के हैं। जब उन दोनों के बीच में कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं है तब हम बोलेंगे दैट इज null hypothesis. दोनों में कोई भी डिफरेंस नहीं है, मतलब उनके बीच में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों सेम हैं, दोनों बराबर वैल्यू के हैं, दोनों की बराबर तवज्जो है, दोनों का बराबर काम है, दोनों का रोल प्ले जो है वो बराबर है, इक्वल है। That is called null hypothesis. जब हम बोलते हैं कि एक सुपीरियर है दूसरा सुपीरियर नहीं है, एक कम है दूसरा ज़्यादा है, कि मेथड ए और मेथड बी में से जो है वो मेथड ए बड़ा पावरफुल है, बी कम पावरफुल है ए के कंपैरिजन में, तो उसको हम बोलेंगे अल्टरनेट hypothesis. माने जो null hypothesis होता है उसको हम एच जीरो से रिप्रेजेंट करते हैं <clears throat> और अल्टरनेट hypothesis को हम एच वन से रिप्रेजेंट करते हैं या एच ए से भी रिप्रेजेंट कई बार करते हैं। दूसरी बात आती है Level of Significance की। Level of Significance का मतलब है कि हम कितने परसेंट, इसको जनरली परसेंट में हम मानते हैं, या किस लिमिट तक, किस सीमा तक जो है गलतियों की संभावना को accept करेंगे। ये यूजुअली पाँच परसेंट होता है अगर कुछ भी ना दिया गया हो। अगर किसी क्वेश्चन में आपके पास दस परसेंट लिखा है तो उसको आप दस परसेंट मान के चलेंगे। कि जैसे मान लीजिए एक रिसर्चर बोलता है कि मेरी जो रिसर्च है उसमें अगर सौ गलतियों में से सौ संभावना है, मतलब गलतियां डिफरेंट तरह की हो सकती हैं, तो उसमें अगर पाँच प्रतिशत तक अगर गलती होती है तो मैं अपनी रिसर्च को एक्यूरेट ही मानूंगा। मैं पाँच परसेंट तक का रिस्क जो है वो बियर कर सकता हूँ अपनी रिसर्च में जो मिस्टेक्स का है। पाँच परसेंट से ज़्यादा हुई छः परसेंट तो वो रिसर्च जो है वो मिथ्या है, उसको मैं गलत करार देता हूँ, मैं नहीं उसको मानूंगा, तो मेरा hypothesis एक्सेप्शन रिसेक्शन जो है वो ख़त्म। मतलब पाँच परसेंट Level of Significance जो है वो आपकी रिसर्च का एक्सेप्टेंस ऑफ रिस्क का लेवल है कि पाँच परसेंट तक गलतियों की संभावना एक्सेप्टेबल, उससे ऊपर आया तो आपका गलत है वो सिस्टम ही, या आप उसको accept ही नहीं करोगे रिसर्च को, या वो टेस्ट ही नहीं है कोई, आप इस तरह से कह सकते हो। कई बार दस परसेंट होता है कि माने इस तरह से, मतलब जैसे दस परसेंट की हम बात करें तो दस का लॉट आप उठाते हो, दस में से आप बोलते हो कि इसमें जो है अगर गलत अगर गलत क्वालिटी का कोई एक प्रोडक्ट निकलता है, टेन परसेंट तक जो है वो गलत एक्सेप्टेबल है। माने दस में से एक खराब आइटम निकलती है, आप लॉट जो है accept कर लोगे। अगर दस में से दो खराब निकलती है आप पूरा लॉट ही रिजेक्ट कर दोगे, इस तरह से। इसके बाद बात आती है डिसीजन रूल और टेस्ट ऑफ hypothesis की।
ये बोलता है कि आप कैसे डिसाइड करोगे, रैशनिंग कैसे करोगे, कि किस तरह से आप आइटम्स को सिलेक्ट करोगे, किस तरह से रिजेक्ट करोगे, किस तरह से आप लॉट को या अपने hypothesis को accept करोगे, किस तरह से आप रिजेक्ट करोगे, वो होता है डिसीजन रूल। कि मतलब टेस्टिंग आप hypothesis आप कैसे करोगे। जैसे मान लीजिए given a hypothesis H zero and an alternate hypothesis H A या H one, we make a rule which is known as decision rule according to which we accept H0 and reject HA. देखिए अब रूल क्या बोलता है, रूल बोलता है कि अगर आप H0 null hypothesis को accept करोगे तो ऑटोमेटिकली HA या H1 जो आपका अल्टरनेट hypothesis है वो रिजेक्ट हो जाएगा। या अगर HA को H1 को आप accept करोगे तो आपका H0 जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो मतलब आपका रूल क्या है कि आप 10 में से 10% यानी कि 10 आइटम में से 10% अगर गलत निकलता है फैक्टर, तो आप जो है लॉट को accept करोगे या रिजेक्ट करोगे, वो criteria आपसे पूछ रहा है। That is called decisioning rule. अब बात आती है टाइप वन और Type II एरर की। देखिए जब बात करते हैं हम H zero, when H zero is true, ठीक है, in the context of testing of hypothesis there are basically two type of error we can make. दो तरह के एरर होते हैं, टाइप वन एरर और type two error. We may reject H zero when H zero is true. देखिए जब एच जीरो आपका null hypothesis सही है, ट्रू है, आपको पता है ये सही चीज़ है, लेकिन फिर भी आप उसको जो है रिजेक्ट कर देते हो। And we make accept H zero when the fact H zero is not true. या तो हम एच जीरो null hypothesis को जो है वो रिजेक्ट कर दें अगर वो फैक्ट सही भी है तो, या एच जीरो को accept कर लें जबकि फैक्ट गलत है, ठीक है, तब भी हम उसको accept कर लें, तो इसको हम टाइप वन एरर कहेंगे। और दूसरी तरफ से Type II एरर होता है। अब यहाँ से आपको बिल्कुल क्लियर समझ आएगा कि अगर आपका एच जीरो ट्रू है और आपने उसको रिजेक्ट कर दिया तो वो टाइप वन एरर आया आपका। अगर आपका एच जीरो ट्रू है और आप उसको accept भी कर रहे हैं तो आपका डिसीजन करेक्ट है। अगर आपका एच जीरो फॉल्स है, गलत है, आपको पता है आपकी स्टेटमेंट गलत है, फिर भी आप उसको टेस्ट करने चाह रहे हो, ठीक है, गलत स्टेटमेंट को अगर आप रिजेक्ट करते हो तो वो करेक्ट डिसीजन है। अगर फॉल्स स्टेटमेंट को एच जीरो को आप गल जानबूझ के accept कर रहे हो तो वो Type II एरर है। यहाँ से ये चीज़ क्लियर होती है और क्वेश्चन यहाँ से पुट होते हैं कि एच जीरो गलत है, आप उसको फिर भी accept कर रहे हो तो Type II एरर है, और एच जीरो अगर सही है लेकिन आप जानबूझ के उसको गलत ठहरा रहे हो, रिजेक्ट कर रहे हो, तो आपका टाइप वन एरर है वो।
और टाइप वन और Type II एरर को जनरली अल्फा और बीटा से डिनोट करते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है, टाइप वन को अल्फा से रिप्रेजेंट करते हैं, बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं या गामा से रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है कई बार। अब बात आती है two tailed and one tailed test की। A two-tailed test rejects the null hypothesis if say the sample mean is significantly higher or lower than the hypothesized value of the mean of the population. कि देखिए क्या होता है, two tailed test क्या बोलते हैं, two tailed test हमेशा ही null hypothesis को रिजेक्ट करता है। जो हमारा सैंपल मीन होता है, जो कैलकुलेटेड मीन हम जिसको बोलते हैं, वो हायर या लोअर होता है जो टेबल वैल्यू से, ठीक है, पी वैल्यू जो होती है, तो उस केस में जो है two tailed टेस्ट पाया जाता है। और अगर एक तरफा हो, जब हमारा सैंपल मीन एक तरफा चल जाए, या तो बिल्कुल ही हायर या बिल्कुल ही लोअर हो, ठीक है, तो उसको वन टेल्ड हम बोलेंगे। अगर डायग्राम से आपको बिल्कुल क्लियरली समझ आएगा। अगर तो मान लीजिए आपका जो ये जो सैंपल मीन है rejects H zero if the sample mean falls in either of these two region, कि अगर तो z is equal to minus one point nine six आए या z is equal to plus one point nine six आए, इन zero point zero two five का एरिया जो है दोनों तरफ, उस तरफ अगर आपका सैंपल मीन पड़ता है उसकी वैल्यू, तो आप null hypothesis को रिजेक्ट करोगे। तो इसको हम जब मान लीजिए आपका जो, जो, ये जो डायग्राम है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं एक कर्व होता है ये, ठीक है, इस ये जब बेल शेप बनता है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व इसको हम कहते हैं, ठीक है, तो उस सैंपल मीन हमारा जो है इन एरियाज़ के बीच में पड़ता है तो उसको रिजेक्ट करेंगे। अगर इससे बहुत ही ऊपर होता है, एक तरफा ये डायग्राम बनता है इस तरह से, एक ही तरफ फॉल कर रहा है और एक तरफ कम आ रहा है, तो उसको जो है हम बोलेंगे वन टेल्ड टेस्ट। अगर दोनों में नॉर्मल शेप कर्व बन रहा है तो उसको हम two tailed टेस्ट बोलेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। Thanks for listening, thanks for watching. I hope आप, आपको वीडियो पसंद आया होगा। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है समझने के में, बहुत ज़्यादा इसको थोड़ा डीपली पढ़ना पड़ेगा पहले। प्रेजेंटेशन में हर एक चीज़ क्लियर नहीं होती है, आप डेप्थ में नहीं पढ़ पाओगे, आपको बुक कंसल्ट करनी ही पड़ेगी। अगर अच्छा लगा होगा वीडियो तो कमेंट जरूर करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें The Unlimited Struggler को। आपकी कोई क्वेरी होती है आप मुझे मेल कर सकते हैं S K Sankhyan triple six at the rate Gmail dot com पे, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं seven six two seven zero nine six one six two पे। Thank you, thanks a lot.